ब्रेक के बाद स्वागत है आपका जनता का फैसला में एक बार फिर। अभी हम बात कर रहे थे Jaipur शहर की सीट की, जहां पर रामचरण बोहरा के सामने हैं congress की ज्योति खंडेलवाल। ज्योति खंडेलवाल मतगणना स्थल पर ही हैं, क्या कहती हैं आइए आपको सुनवाते हैं।
कयास है, अनुमान है, अनुमान के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं कहा जा सकता, लेकिन आज जो होने वाला है वो फैक्ट है, सच्चाई है, वो सबके सामने आने वाली है। बहुत ज़्यादा लंबा इंतजार अब बचा नहीं है और मुझे पूरा विश्वास है कि ईश्वर का पूरा आशीर्वाद मुझे मिलेगा और Jaipur की जनता का पूरा आशीर्वाद मिलेगा। ईश्वर की कृपा और जनता के आशीर्वाद से मुझे संसद में जाकर के सांसद के रूप में Jaipur शहर का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलेगा।
वहीं पिछली बार रिकॉर्ड मतों से जीतने वाले रामचरण बोहरा इस बार भी अपनी जीत के प्रति आश्वस्त हैं। वो क्या कह रहे हैं वो भी आपको सुनवाते हैं।
हर जनमानस में एक ही बात बैठी हुई है, हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई modi जी पुनः प्रधानमंत्री बने और राजस्थान से पच्चीस पच्चीस सीटें जीतकर नरेंद्र modi जी के और मजबूती दे। मैं सभी कार्यकर्ताओं को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, उनका आभार प्रकट करना चाहता हूं, जिन्होंने एक बड़े संघर्ष के साथ, हर्षोल्लास के साथ भारतीय जनता पार्टी को विजय बनाने का संकल्प लिया है।
कुल मिला के रामचरण बोहरा इस बार भी पूरी तरह आश्वस्त हैं। उन्होंने तो कार्यकर्ताओं को धन्यवाद भी देना शुरू कर दिया है। अनिल जी।
जी, मैं दर्शकों को बता दूं, लगभग दो सौ सीटों के रुझान देश में अब तक सामने आए हैं।
जी
उनमें एक सौ तेरह सीट पर modi और modi के सहयोगी दल आगे चल रहे हैं, सत्तावन सीटों पर congress और congress सहयोगी दल आगे चल रहे हैं, साठ सीटों पर आगे हो गए हैं congress और congress सहयोगी दल, एक सौ तेरह, साठ और पैंतीस पर अन्य आगे चल रहे हैं।
जी जी।
इस वक्त आंकड़ा ये है एक सौ तेरह, साठ, पैंतीस, कुल दो सौ आठ सीटों के रुझान अब तक सामने आए हैं।
तो क्या रुझान क्या किस तरफ जा रहे हैं अनिल जी?
ये तो एग्जिट पोल की तरफ ही जाते नजर आ रहे हैं अभी तो फिलहाल, पर ये बहुत प्रीमैच्योर है, बहुत जल्दी है, पहला राउंड भी नहीं हुआ होगा अभी पूरा, और ये पोस्टल बैलेट की गिनती का ही नतीजा है मेरे ख्याल से जो सामने आया है अब तक।
जी। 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 जी।
और जैसी दो सौ ग्यारह के रुझान सामने आए, एक सौ तेरह, तिरसठ और पैंतीस।
जी जी अनिल जी, हम बात कर रहे थे इस बार जो राष्ट्रवाद का मुद्दा हावी रहा चुनावों में, क्या आ, उसी का परिणाम आपको नजर आ रहा है इसके अंदर भी?
देखिए, अभी परिणाम तो आने दीजिए, अभी तो बहुत प्रीमैच्योर है, इसको इसको एनालिसिस करने की जरूरत नहीं है अभी।
जी जी।
अभी तो सूचना देने की जरूरत है दर्शकों को। साध्वी प्रज्ञा भोपाल से आगे चल रही है फिलहाल। सबसे इंपॉर्टेंट खबर यह है कि साध्वी प्रज्ञा भोपाल से दिग्विजय सिंह congress के प्रत्याशी हैं, उनसे आगे चल रही हैं।
जी। और राजस्थान में भी
bjp उन्नीस सीटों पर आगे बताई जा रही है इस वक्त, ऐसी सूचना है पोस्टल बैलेट की गिनती के बाद कि उन्नीस सीटों पर bjp पच्चीस में से उन्नीस सीटों पर आगे चल रही है।
जी जी पर
सॉरी, क्षमा कीजिए
सीकर से सुमेधानंद सरस्वती आगे चल रहे हैं।
जी।
बंगाल में ममता बनर्जी भी आगे चल रही हैं अपनी सीट पर। कुल मिला कुल मिला के पार्टी आगे चल रही है।
ममता बनर्जी नहीं, ममता बनर्जी की पार्टी आगे चल रही है सीटों पर।
हाँ जी जी
हाँ, इस वक्त बंगाल में वो bjp तो सेकंड पार्टी रहेगी, bjp इससे ज़्यादा सीट नहीं ला सकती, लेकिन ममता बनर्जी के बाद बड़ी पार्टी दूसरी bjp हो गई, सी पी एम, सी पी आई या congress अब पीछे चले गए हैं।
जी बंगाल में बिल्कुल,
यह बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि बॉम्बे में, सॉरी क्षमा करें, बंगाल में जो ममता विरोधी वोट था और जो पच्चीस तीस चालीस साल से सी पी एम लाल झंडे के साथ था, वो ममता से मोर्चा लेने के लिए bjp के पक्ष में पोलराइज हो गया और इसलिए bjp वहां रिलेवेंट हो गई।
बंगाल में जी जी जी।
जी
अनिल जी, अभी एक खबर आई है कि Jaipur शहर से पहले राउंड में ज्योति खंडेलवाल थोड़ा सा आगे चल रही हैं, तो थोड़ी सी शायद उनको लगता है उनके लिए राहत की खबर है।
जी अभी पहला राउंड है, कई राउंड होंगे और हाँ, लेकिन शुरुआत में हाँ ठीक है, हाँ
जी नहीं, लेकिन एक बार कई बार होता है ना कि शुरुआत में थोड़ा सा कि आ, कई जगह ऐसे ईवीएम खुलती हैं कि वहां पर हो सकता है congress का गढ़ हो, आ, कुछ जगह ऐसे भी हैं जहां पर मुस्लिम बहुल इलाके हैं, वो जो congress का वोट बैंक कहा जाता है वही ईवीएम तो जी
नहीं देखिए इसमें इसमें आठ विधानसभा क्षेत्र हैं, आठों की गिनती एक साथ चल रही है, इसलिए ये नहीं कह सकते कि मुस्लिम वोट ही खुले होंगे या आदर्श नगर के मुस्लिम वोट खुल गए होंगे।
जी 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 जी
हो सकता है बाई चांस हवा महल के मुस्लिम वोट भी खुल गए हों और उसी वक्त आ, उसी वक्त किशनपोल के मुस्लिम वोट भी खुल गए हों।
बिल्कुल बिल्कुल जी
तो तीन कॉन्स्टिट्यूएंसी और साथ में हो सकता है कि मालवीय नगर और कोई ऐसी कच्ची बस्तियां खुल गई हों, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि मालवीय नगर ऐसा विधानसभा क्षेत्र होगा जहां पर जो वोट विधानसभा चुनाव में bjp को मिले थे वो शायद इस बार congress के पक्ष में चले जाएं और जो वोट congress को मिले थे वो हो सकता है इस बार bjp के पक्ष में चले जाएं।
जी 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 जी
ये उलटफेर इसलिए संभव है कि अर्चना शर्मा के पक्ष में जो ब्राह्मण वोट पोलराइज हुआ था वो रामचरण बोरा ब्राह्मण है, उनके साथ चला जाए, और कालीचरण सराफ के पक्ष में जो वोट पोलराइज हुआ था खासतौर पर बनियों का, वैश्य का वोट, जैन का और दूसरा, वो शायद वैश्य प्रत्याशी congress का होने की वजह से वो congress चल जाए, तो वहां ये उलटफेर हो सकता है कि वोट इधर से उधर चल जाए, उधर से उधर, पार्टी लाइन अलग है, पर जो जातीय आधार पर पोलराइज हुए थे उनमें अर्चना शर्मा के वोट हो सकता है रामचरण बोरा को bjp के साथ चल जाए और कालीचरण सराफ के वोट जो है हो सकता है वो पोलराइज होकर ज्योति खंडेलवाल के पक्ष में चल जाए।
जी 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 हम्म जी जी
ये उलटफेर इस एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में संभव है।
जी। हालांकि अनिल जी आप बार बार कह रहे हैं बहुत शुरुआती रुझान है, इसके बारे में एनालिसिस करना ठीक नहीं है, लेकिन एक आ, सूचना आ रही है कि अमेठी में मात्र उन्नीस वोट से राहुल गांधी पीछे चल रहे हैं। बहुत छोटा सा आंकड़ा है, लेकिन एक बार जो बिल्कुल बड़ी बात है वो अभी इस समय वो उन्नीस वोट से वहां पर पीछे चल रहे हैं।
हाँ, बड़ी बात है, अगर एक वोट से भी पीछे होते हैं तो राहुल गांधी के लिए केंद्रीय मंत्री महेश शर्मा आगे चल रहे हैं गौतम बुद्ध नगर से।
गाजियाबाद से वी के सिंह आगे चल रहे हैं।
जी।
अमेठी में राहुल गांधी पीछे हैं, लेकिन बहुत कम वोट हैं, हालांकि इनको लेके हम आगे के लिए कुछ कह नहीं सकते। राहुल से आगे एक बार तो स्मृति ईरानी हो ही गई हैं। जैसे मैंने अभी कहा Jaipur शहर में चाहे एक बार तो ज्योति खंडेलवाल आगे हुई, उसी तरीके स्मृति ईरानी एक बार अमेठी में राहुल गांधी से एक बार तो चाहे कम ही वोटों से आगे हुई हैं, लेकिन आगे हुई हैं। अभी आगे पीछे का ये दौर भी जारी रहेगा। राजस्थान में लगातार उन्नीस सीटों पर bjp इस समय आगे चल रही है। हालांकि बहुत अभी शुरुआती रुझान है, इनको लेकर अभी आगे क्या परिणाम होंगे अभी कुछ नहीं कहा जा सकता,
दो सौ बावन सीटों के रुझान आ गए हैं, जिसमें एक सौ तैंतालीस पे एन डी ए आगे चल रही है, तिहत्तर पर यू पी आगे चल रही है, छत्तीस पर अन्य।
जिसमें से पर और छत्तीस पर अन्य है। पंजाब में इस समय congress अच्छा कर रही है।
उसकी उम्मीद थी पहले से, congress की सरकार भी है, कैप्टन अमरिंदर सिंह वहां मुख्यमंत्री हैं, बहुत सोबर जेंटल चुनाव हुआ है वहां पर, और अकाली दल अभी अपनी पुरानी हार के बाद रिकवर नहीं कर पाया है।
जी जी जी। पाली से bjp प्रत्याशी पी पी चौधरी आगे चल रहे हैं।
हाँ, स्वाभाविक है उनका आगे होना, वो भी केंद्रीय मंत्री हैं, वित्त राज्य मंत्री हैं और वो कॉर्पोरेट मिनिस्टर हैं इस वक्त देश के, कॉर्पोरेट मिनिस्टर हैं, state minister for corporate affairs, और सुप्रीम कोर्ट में वकील रह चुके हैं।
जी, जी। चूरू से राहुल कस्वा भी आगे चल रहे हैं। गंगानगर से मेघवाल, निहाल चंद मेघवाल भी आगे चल रहे हैं। अनिल जी
मुझे मुझे उम्मीद है निहाल चंद मेघवाल के केस में कि वहाँ शायद फाइट हो सकती है गंगानगर में congress bjp की, वहाँ टक्कर है मेरे हिसाब से, मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ।
जी अनिल जी, आ, क्या लगता है जो राजस्थान में विधानसभा चुनाव हुए, congress ने जीत दर्ज की, bjp को विपक्ष में बिठाया, ये जो चुनाव रहा, क्या आ, कुछ congress का प्रभाव रहेगा इस समय, उस जीत का असर?
सबसे पहले बड़ी खबर तो ये गांधीनगर से अमित शाह लगभग पच्चीस हजार वोटों से आगे चल रहे हैं।
जी बहुत जल्दी और बहुत बड़ी एक तरफा जो अपन एक तरफा
जी, एक तरफा एक तरफा लग रहा है जी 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 एक तरफा है बिल्कुल, हाँ। और Badmer से मानवेंद्र सिंह के पीछे चलने की खबर आ रही है congress के।
जी। रायबरेली से सोनिया गांधी आगे चल रही हैं।
जी,
मुंबई नॉर्थ से congress की प्रत्याशी उर्मिला मातोंडकर भी पीछे चल रही हैं। सनी देओल हालांकि आगे चल रहे हैं, पंजाब की एक सीट पर वो चुनाव लड़ रहे हैं। पोस्टल बैलेट में जोधपुर से वैभव गहलोत आगे चल रहे हैं। जो पोस्टल बैलेट हुए हैं उसमें वैभव गहलोत आगे रहे हैं। congress से प्रत्याशी हैं, मुख्यमंत्री Ashok Gaholt के बेटे हैं वैभव गहलोत। बहुत नजर है इस सीट पर सभी की।
अनिल जी, इस चुनाव को लेकर भी आ, क्या कहेंगे? हम पहले भी बात कर चुके हैं, हमने अभी देश की बात की थी, हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में भी क्या modi फैक्टर बहुत ज्यादा आपको हावी दिखा, आपको बहुत ज्यादा?
बिल्कुल पूरी तरह से जो अर्बन इलाके हैं, कस्बा और शहर, उनमें तो modi modi हुआ पड़ा था देखिए।
जी
और जो अठारह साल की उम्र का नौजवान था, नए पहली बार वोट देने वाला, वो तो मैं शत प्रतिशत तो कहना उचित नहीं होगा, लेकिन उसको सत्तर प्रतिशत मानने तो modi के साथ गया वो।
जी, जी
<clears throat> अठारह साल का पहली बार का मतदाता, उसे modi के भाषणों ने, उसे modi के राष्ट्रवाद ने और पाकिस्तान के खिलाफ खड़े हुए एक आदमी नेता ने उनको अनुप्रेरित किया है वोट डालने के लिए bjp के पक्ष में।
जी जी जी। अनिल जी, गुना से ज्योतिरादित्य सिंधिया पीछे चल रहे हैं, ये भी एक मुझे थोड़ी सी चौंकाने वाली खबर लगती है। हालांकि बहुत शुरुआती रुझान, गुना में बहुत अच्छा उनका एक प्रभाव है, बहुत ज्यादा परिवार का, राज परिवार का बहुत अच्छा प्रभाव है।
हाँ, प्रभाव है परिवार का उनका।
फिलहाल कुछ ही वोटों से सही, लेकिन वो इस समय वहां से पीछे चल रहे हैं। चलिए, राजस्थान की हम बात कर रहे हैं। राजस्थान में फिलहाल bjp ने बढ़त बना रखी है कुछ सीटों पे, हालांकि congress भी फाइट में है। अभी तो रुझान है, परिणाम आएंगे तो ही हम आगे कुछ बता पाएंगे इसके अंदर। शुरुआती रुझानों में यूपीए काफी आगे दिख रहा है एनडीए से। अनिल जी।
यूपीए नहीं, एनडीए आगे दिख रहा है यूपीए से, एनडीए आगे दिख रहा है।
जी, यूपीए से आगे एनडीए आगे दिख रहा है, क्षमा करें। जी
अभी तो ये बिल्कुल जो एग्जिट पोल था उसके अकॉर्डिंगली आ रही है बढ़त जो आ रही है, और दो सौ सत्तासी में से एक सौ बासठ सीट पर एनडीए आगे चल रहा है, चौरासी सीट पर यूपीए आगे चल रहा है।
जी
तो इसलिए अभी ये ये तो बिल्कुल वैसा ही है जैसा एग्जिट पोल्स बता रहे थे।
जी बिल्कुल
एक सौ तिरसठ सीट पर आगे हो गई है bjp, दो सौ नब्बे में से एक सौ तिरसठ सीट पर आगे है और छियासी सीट पर यूपी आगे है और इकतालीस सीट पर अन्य आगे है।
जी।
रुझान है ये पहले दौर के।
टोंक में जौनपुरी आगे चल रहे हैं, राजसमंद में दिया कुमारी आगे चल रही हैं, Jaipur ग्रामीण से राज्यवर्धन सिंह राठौड़ भी इस समय आगे चल रहे हैं, जालौर से देवजी पटेल आगे हैं, Kota से भाजपा प्रत्याशी ओम बिरला आगे चल रहे हैं। अनिल जी, बांसवाड़ा पर आ, में अभी तक काउंटिंग शुरू नहीं हुई है, क्या कारण रहे हैं खैर अभी पता चलेगा, लेकिन अभी तक बांसवाड़ा में काउंटिंग शुरू नहीं हुई है।
बांसवाड़ा में सबसे बड़ी बात यह है कि भारतीय ट्राइबल पार्टी बीच में मैदान में कूदी है, तीसरी पार्टी बीटीपी, और बीटीपी किसके वोट काटेगी इस पर नतीजा रहेगा।
बीटीपी जी जी
मेरा अनुमान है कि बीटीपी congress के वोट काट रही है और congress की श्योर जीती हुई सीट थी बांसवाड़ा, उसको वो आ, वो उन्होंने उसको खतरे में डाल दिया है बीटीपी ने, ऐसा मुझे लगता है।
जी, जी, अनिल जी, Alwar के लिए क्या कहेंगे? वहां पर एक तरफ राजा है, एक तरफ संत है।
नहीं, बसपा के प्रत्याशी मैदान में है, वो कितने वोट काटते हैं, क्योंकि जितने एक एक वोट काटेंगे वो सारे वोट, मा, मायावती ने यहाँ सभा की थी, जितने वोट काटेंगे वो सारे congress के वोट होंगे।
जी जी
तो नतीजा हो सकता है कि बसपा के प्रत्याशी के वोट काटने पर निर्भर करे, ऐसा मुझे लगता है।
जी। अमित शाह ने लगातार अपनी जो बढ़त है बना रखी है, एक तरफा सा ही यहाँ तो बिल्कुल मामला लग रहा है कि लग रहा है नतीजा भी सबसे पहले शायद यहीं कहना आ जाए। करीब पच्चीस से तीस हजार वोटों से इस समय अमित शाह आगे चल रहे हैं। वाराणसी से प्रधानमंत्री नरेंद्र modi आगे चल रहे हैं। अभी तक अमेठी से खैर दूसरी खबर नहीं आई है। शुरुआती रुझान में थोड़ा सा थोड़ा सा पीछे थे राहुल गांधी।
Bharatpur से congress आगे चल रही है
वायनाड से वायनाड से राहुल गांधी आगे चल रहे हैं। दो सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं राहुल गांधी, अमेठी से और वायनाड से।
जी,
जी
Bharatpur में congress आगे चल रही है, Bharatpur में congress आगे चल रही है।
जी
Bharatpur और करौली दो सीट ऐसी जहां से congress काफी उम्मीद से है।
जी।
Badmer, Bharatpur, करौली, दौसा, गंगानगर, नागौर, जोधपुर,
जी। गुरदासपुर से सनी देओल आगे चल रहे हैं, मैनपुरी से मुलायम सिंह आगे चल रहे हैं। पोस्टल बैलेट में वैभव गहलोत आगे हैं सौ वोटों से करीब। राज्यवर्धन आगे चल रहे हैं लगातार। Jaipur ग्रामीण से जी जी
ये सारे पोस्टल बैलेट और ज़्यादा ज़्यादा कहीं पहला राउंड हुआ होगा। It is too early to say anything, लेकिन फिलहाल ये अभी जो जो रुझान आ रहे हैं, जितने भी वोट गिने गए वो रुझान अभी वैसे ही लग रहे हैं जैसा एग्जिट पोल था।
जी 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 जी
हालांकि इसमें फेरबदल की पूरी गुंजाइश है, आ, जितने राउंड होंगे वो उसके साथ पता लगेगा, आधी वोटों की गिनती होने तक पता लग जाएगा कि ये किधर जा रहा है चुनाव।
जी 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 जी। अनिल जी, अब हम थोड़ा सा अभी ये रुझान आ ही रहे हैं, इनके बारे में बाद में चर्चा करेंगे। थोड़ा सा दो हज़ार चौदह के नतीजों को अगर आप कहें तो हम थोड़ा उन पे नजर डाल लें एक बार।
बिल्कुल हम कर सकते हैं बात इस वक्त, लेकिन लोग लोग जानना ही चाह रहे हैं कि अभी क्या हो रहा है।
जी, सत्रहवीं लोक जी हम हम बीच बीच में थोड़ा थोड़ा सा वो भी बताते रहेंगे, उस पर भी आते रहेंगे।
जी जी जी
सत्रहवीं लोकसभा के नतीजों की आज हम चर्चा करने जुटे हैं, लेकिन इससे पहले सोलहवीं लोकसभा दो हज़ार चौदह के रिजल्ट में राजस्थान की सभी पच्चीस सीटों पर bjp ने जीत हासिल की थी। congress ने जीत का खाता भी नहीं खोला था। आइए ग्राफिक्स के जरिए जानते हैं दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में प्रदेश की जनता ने किन किन प्रत्याशियों पर अपना फैसला दिया था। हम्म
नीचे वाला ना, हाँ वो तो गंभीर आ गया।
चलिए, ये हमने आपको दिखाया था दो हज़ार चौदह में पच्चीस सीटों पर क्या परिणाम रहे थे। पच्चीस पच्चीस सीटों पर भाजपा ने बाजी मारी थी। इस बार मिशन पच्चीस में दोनों पार्टियों ने एड़ी चोटी का जोड़ लगाया है। परिणाम क्या रहेंगे ये तो कुछ समय पता चलेगा।
इसमें ये बताना भी जरूरी है कि पिछली बार के पच्चीस सीटों पर जीतने के बाद दो प्रत्याशी, दो सांसदों का निधन हुआ था।
जी
Alwar Ajmer में उपचुनाव हुए थे, दोनों जगह congress जीती।
जी उपचुनाव हुए थे और दोनों में congress ने जीती थी। बिल्कुल, ये बड़ी बात है।
Ajmer अस्सी बयासी हजार से जीते थे, वहां एक लाख नब्बे हजार के आसपास जीते थे Alwar में, दोनों जगह congress जीती थी।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये बड़ी बात हुई थी कि
और वो modi लहर का मामला था। मुझे उस समय तो बड़े बड़े दिग्गज पिछली बार के धराशायी हो गए थे, इसलिए वो पच्चीस सीट की पच्चीस सीट bjp के खाते में आई थी।
हाँ धराशायी हो गए थे।
modi लहर उस समय तो बहुत बड़े पैमाने पे चली थी, पूरे देश में ही आ, कई जगह अप्रत्याशित नतीजे आए थे। अभी हम आपको बता दें इस समय आ, क्या चल रहा है, रायबरेली से सोनिया गांधी आगे चल रही हैं। राजस्थान एम
स्मृति ईरानी स्मृति ईरानी दो हजार वोटों से आगे हो गई अमेठी से।
हाँ, ये पहले करीब अमेठी से मात्र पहले उन्नीस वोटों से, जब मैंने आपको पहले बताया था राहुल गांधी पीछे थे, इस बार अब दो हज़ार वोटों से पीछे हो गए हैं।
साध्वी प्रज्ञा भी तीन हजार वोटों से आगे चल रही दिग्विजय सिंह से।
बिल्कुल, राहुल से शायद कहीं अमेठी थोड़ी सी रूठी हुई दिखती है, इसलिए शायद उन्होंने वायनाड से चुनाव लड़ने का पहले ही पहले ही उनको थोड़ा शायद मुझे लगता है अंदेशा कहीं ना कहीं हो गया था, इसलिए उन्होंने वायनाड से चुनाव लड़ने की सोची और वायनाड से राहुल गांधी आगे चल रहे हैं।
चुनाव लड़ा है तो सांसद में पहुंच जाएंगे। यहाँ जी
अमेठी में करीब दो हज़ार वोटों से इस समय राहुल गांधी पीछे हैं, स्मृति ईरानी आगे चल रही हैं।
वैभव गहलोत नौ सौ वोटों से आगे हो गए हैं जोधपुर में, वैभव गहलोत आगे चल रहे हैं
नौ सौ तेरह वोटों से इस समय आगे हो गए, बिल्कुल आगे चल रहे हैं। अब मुझे लगता है क्योंकि अब ई वी एम खुलनी शुरू हो गई है ठीक से, तो अब जो रुझान है वो धीरे धीरे सामने अब आते लगेंगे। Udaipur में अर्जुन लाल मीणा आगे चल रहे हैं
bjp के।
bjp के, चौधरी इस समय आगे चल रहे हैं।
Ajmer में bjp प्रत्याशी भागीरथ चौधरी आगे चल रहे हैं जी।
सुखबीर सिंह जौनपुरिया टोंक में आगे चल रहे हैं, bjp प्रत्याशी।
राजस्थान, एम पी, यू पी तीनों में ही भाजपा इस समय आगे चल रही है।
हाँ, वही वाली बात है, राजस्थान में तो vasundhara तुझसे बैर, तुझसे खैर तेरी खैर नहीं और modi तुझसे बैर नहीं, वो वही बात लग रही है।
जी और modi बैर नहीं, ये तो विधान विधानसभा चुनाव के समय ही ये नारे बड़ी जोर शोर से लगे थे। विधानसभा चुनाव के समय जब modi जी सभाएं करने आए थे, प्रचार करने आए थे, उनकी रैलियों में ही लोगों ने नारे लगा दिए थे। हालांकि बड़ी टेढ़ी नजर से उस समय नरेंद्र modi ने देखा था और यही नारे बार बार थे कि vasundhara तेरी खैर नहीं, modi तुझसे बैर नहीं। मुझे लग रहा है राजस्थान की जनता ने शायद वही कुछ इस समय करके दिखाया है। हालांकि बहुत जल्दी होगी ये सब कहना, ये अभी बहुत शुरुआती रुझान है।
Badmer से भाजपा के प्रत्याशी कैलाश चौधरी आगे चल रहे हैं, मानवेंद्र सिंह पीछे चल रहे हैं, जिनकी जीत पूरा देश का सट्टा बाजार Badmer की सीट को congress की मानता है, टोंक की सीट को congress की मानता है।
जी जी
अगर तीन सीट देते हैं तो उसमें Badmer और टोंक का नाम लिया जाता है।
जी
और मुझे तो बिल्कुल नहीं लगता कि टोंक की सीट congress जीतेगी, बिल्कुल नहीं लगता मेरे को।
जी नागौर से hanuman beniwal आगे चल रहे हैं अनिल जी, ज्योति मिर्धा पीछे हैं वहां पर। hanuman beniwal इस समय आगे हैं, हालांकि बहुत कम वोटों से आगे हैं, लेकिन वो इस समय थोड़ा आगे जाते दिखाई दे रहे हैं ज्योति मिर्धा से। भागीरथ चौधरी करीब पैंसठ सौ छह हजार पांच सौ वोटों से इस समय आगे चल रहे हैं, Ajmer में भाजपा के प्रत्याशी हैं। गांधीनगर से अमित शाह ने लगातार अपनी बढ़त बना रखी है, पच्चीस हजार वोटों से वो आगे चल रहे हैं।
पच्चीस हजार वोटों से आगे जी
मुझे लग रहा है सबसे पहले फैसला यहीं, सबसे पहले नतीजा अभी तक यही यहीं से आएगा अमित शाह की।
जी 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 ये तो नतीजा निकला हुआ है पहले से।
बिल्कुल
ये और वाराणसी दो के बारे में तो मैं नहीं समझता कि किसी को भी शुबा होना चाहिए, कोई शक होना चाहिए।
जी अनिल जी, ऐसा ही मैं पहले अमेठी के लिए सोच रही थी, लेकिन वहां कुछ मुझे अब उलट फिर थोड़ा सा अभी हो सकता है बहुत शुरुआती दौर है ये कहना कि क्या होगा, लेकिन एक बार तो कम से कम स्मृति ईरानी आगे हो ही गई।
जिस दिन वायनाड गए थे राहुल गांधी, उस दिन लोगों को शक हो गया था कि कोई बात है।
जी
बात तो ये कही गई थी कि साउथ से लड़ेंगे तो साउथ कंसोलिडेट हो जाएगा congress के लिए, लेकिन वास्तविकता ये थी कि उनको मन में कोई शक शुबा था।
जी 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 झालावाड़ से दुष्यंत सिंह करीब दो हज़ार वोटों से इस समय आगे चल रहे हैं। वो अब हम राजस्थान की बात करें तो झालावाड़ की सीट भी आपको बिल्कुल ऐसा नहीं लगता जिसका भी नतीजा आया हुआ हम आ, समझ सकते हैं।
नतीजा आया हुआ समझे बिल्कुल इसमें, हाँ मतलब ये तो अप्रत्याशित है। अगर दुष्यंत सिंह के खिलाफ जाए फैसला तो जनता का, मुझे नहीं लगता गढ़ है ये ये bjp का गढ़ नहीं है, vasundhara राजे का पर्सनल गढ़ है।
जी जी
पांच बार वो यहाँ से सांसद है, दो बार दुष्यंत सिंह रह चुके, तीसरी बार दुष्यंत सिंह फिर सांसद होने जा रहे।
जी बनने की ओर हैं।
जी
दिया कुमारी भी लगातार आगे चल रही हैं राजसमंद से। यहाँ पर भी मुझे लगता है कि करीब करीब आ, इस सीट के लिए भी बात कह सकते हैं कि भाजपा की जीत थोड़ा निश्चित लगती है। हालांकि पहले जब वो यहाँ गई थी तो बाहरी का मुद्दा भी उठा था काफी ज्यादा।
नहीं, वो ज़्यादा नहीं उठा भारी का मुद्दा, क्योंकि सामने congress का प्रत्याशी था, वो जो भी था वो वो केवल नाथद्वारा और राजसमंद दो सीटों तक सीमित थे।
जी
राजसमंद ऐसा चुनाव क्षेत्र है जो चार जिलों के चार जिलों के विधानसभा क्षेत्र उसमें आते हैं।
जी।
पाली का जैतारण, Ajmer का ब्यावर, नागौर का मेड़ता और डेगाना, और राजसमंद जिले की चार सीट भीम, कुंभलगढ़, राजसमंद और नाथद्वारा।
जी। जी।
तो ये यो फैली हुई पट्टी है, ये लंबी, इसके बीच में वही व्यक्ति जीत सकता है जो, या वही पार्टी जीत सकती है जो आठों विधानसभा क्षेत्रों को इक्वली कवर कर सके।
जी।
congress के पक्ष में ये ये बात नहीं जाती, इसलिए कि देवकी काका जिनका नाम लिया गया, congress ने प्रत्याशी बनाया, वो राजसमंद और नाथद्वारा के बाहर उनको कोई जानता नहीं था।
जी। जी। जी।
दिया कुमारी राजकुमारी हैं, विधायक भी रह चुकी हैं और राजस्थान में Jaipur की राजघराने की का प्रतिनिधित्व करती हैं, तो उनकी पर्सनैलिटी भी एक फीमेल होने के नाते, एक यंग होने के नाते, चार्मिंग पर्सनैलिटी, थोड़ा अच्छे से बिहेव करना, बात करना, बोलना, हाँ, तो
उन्होंने जो प्रचार का तरीका भी वहां अपनाया वो उस तरह था कि वो कुछ ही दिन में लोगों को वो अपनी सी झलक।
और मेहनत बहुत की।
जी।
ऐसा नहीं कि आप राजघराने की है तो वो वो उस तरह मेहनत नहीं करे, सड़क पर खूब मेहनत की उन्होंने, गांव-गांव गई, ढाणी ढाणी गई, उन्होंने बहुत मेहनत की, ईमानदारी से काम किया और उस मेहनत का परिणाम उनको मिलेगा ऐसा लगता है।
जी। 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 भोपाल से दिग्विजय सिंह पीछे चल रहे हैं, साध्वी प्रज्ञा करीब तीन हजार वोटों से आगे चल रही हैं। वायनाड से राहुल गांधी करीब पचपन सौ वोटों से आगे चल रहे हैं, हालांकि अमेठी में वो पीछे चल रहे हैं स्मृति ईरानी से। चलिए हम आपको बता रहे हैं इसमें।
चार सौ सीटों के रुझान लगभग आ चुके हैं और उनमें दो सौ बीस पर एन डी ए आगे बताया जा रहा है, एक सौ चौदह पर यू पी आगे बताया जा रहा है और छिहत्तर सीट पर अन्य आगे हैं।
जी। जी।
तो ऐसा लग रहा है कि दो सौ बीस सीटों पर इस वक्त एन डी ए आगे है, एक सौ चौदह पर यू पी आगे है।
जी। यू पी में bjp काफी आगे चल रही है, लगता है योगी आदित्यनाथ की को एक बार फिर जनता पसंद कर रही है।
modi को, योगी आदित्यनाथ कोई मुद्दा नहीं है इस वक्त, इस चुनाव में modi है
जी, योगी को नहीं modi को। जी, तो कुल मिला के अभी के जो शुरुआती रुझान हैं, एक बार फिर हम कह सकते हैं कि modi फैक्टर काम कर रहा है इस चुनाव में भी। चित्तौड़गढ़ से सी पी जोशी आगे चल रहे हैं, करीब बत्तीस सौ वोटों से इस समय सी पी जोशी आगे चल रहे हैं। Badmer से कैलाश चौधरी आगे चल रहे हैं इस समय bjp के।
bjp के। जी।